SSTP classes में स्वागत है बच्चों, आप सभी कैसे हैं? अभी आप बारहवीं Itihas chapter 5 पे यात्रियों के नज़रिए समाज के बारे में उनकी समझ लगभग 10वीं शताब्दी से 17वीं शताब्दी तक का प्रश्न उत्तर पढ़ रहे हैं। आज मैंने बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न लिया है, Ibn-Batuta द्वारा दास प्रथा के संबंध में दिए गए साक्ष्यों का विवेचना कीजिए अथवा दास प्रथा के बारे में Ibn-Batuta ने क्या लिखे हैं। चलिए बच्चों उत्तर देखते हैं। उत्तर देखने के पहले आप हमारा चैनल जरूर लाइक, सब्सक्राइब और कमेंट करें। अच्छा लगे तो दोस्तों के बीच शेयर करना ना भूलें। Ibn-Batuta मोरक्को यात्री थे। Ibn-Batuta कौन थे? मोरक्को यात्री थे। अथवा आएगा Ibn-Batuta कौन थे, उसका भी आंसर इसी में है। ये उत्तरी अफ्रीका का एक हिस्सा था मोरक्को, और Ibn-Batuta अरबी लेखक भी थे। पहले अरब में ये पढ़ता था। Ibn-Batuta का जन्म 24 फरवरी 1304 ईस्वी को हुआ। जन्म स्थान इसका तेंजियर मोरक्को में पड़ता है। Ibn-Batuta का पूरा नाम मोहम्मद बिन अब्दुल Ibn-Batuta था और ये भारत आए 1333 ईस्वी में। बहुत ही इंपॉर्टेंट ये सभी ऑब्जेक्टिव है कि Ibn-Batuta भारत कब आए? 1333 ईस्वी में। किसके दरबार में आए? सुल्तान मोहम्मद बिन, बिन तुगलक के दरबार में आए। और Ibn-Batuta ने जो है कौन सी पुस्तक लिखे? तो Rihla, या कहीं कहीं आएगा रेहला। और ये किस भाषा में है? तो अरबी भाषा में है। Rihla किस भाषा में है? अरबी भाषा में है। आप फिगर में देख सकते हैं Ibn-Batuta घोड़े पर सवार भारत की यात्रा की ओर तैयार। चलिए बच्चों अब डिटेल से उत्तर देखते हैं। Ibn-Batuta एक मोरक्को तथा हठीला यात्री था। हठीला मतलब, अ, रास्ते में जो है गुंडों ने इसे लूटा, डकैतों ने लूटा, फिर भी यात्रा करना नहीं छोड़े। उसने प्रसिद्ध पुस्तक Rihla या रेहला लिखे, जो 14वीं शताब्दी में भारतीय उपमहाद्वीप के सामाजिक तथा सांस्कृतिक जीवन के विषय में बहुत ही प्रचुर तथा रोचक जानकारियां देता है। Ibn-Batuta बहुत कम उम्र अर्थात लगभग 22 वर्ष में ही घर से यात्रा पर निकल पड़े। Ibn-Batuta द्वारा दास प्रथा के संबंध में दिए गए साक्ष्यों की विवेचना इस प्रकार है। पॉइंट में सजाना है बच्चों, पॉइंट में सजाने से नंबर मिलते हैं। दासों की खरीद बिक्री या प्राप्ति। बाजारों में दास किसी भी अन्य वस्तु की तरह खुलेआम बेचे जाते थे। दासों की कीमत विशेष रूप से उन दासियों की जिनकी आवश्यकता घरेलू श्रम के लिए थी बहुत कम होती थी, क्योंकि घर के काम करते थे। और अधिकांश दासियों को जो है हमले और अभियानों के दौरान बलपूर्वक प्राप्त किए जाते थे। दूसरा पॉइंट है बच्चों, भेंट स्वरूप या उपहार में दास। नियमित रूप से दास भेंट स्वरूप दिए जाते थे। भेंट स्वरूप मतलब गिफ्ट में। जब Ibn-Batuta सिंध पहुंचा तो उसने सुल्तान मोहम्मद बिन तुगलक के लिए भेंट स्वरूप अर्थात गिफ्ट के तौर पर घोड़े, ऊंट तथा दास खरीदे।
जब वह सुल्तान मुल्तान पहुंचा तो उसने गवर्नर को किशमिश के बादाम के साथ एक दास और घोड़ा भेंट के रूप में दिए। Ibn Battuta बताता है कि मोहम्मद बिन तुगलक नसरुद्दीन नामक धर्मोपदेशक के प्रवचन से इतना प्रसन्न हुआ कि उसे भी उसने एक लाख टके तथा दो सौ दास दिए। सबसे पहले किसको दिए बच्चों? Ibn Battuta ने मोहम्मद बिन तुगलक को दिए, क्योंकि उसके दरबार में आए थे। तीसरा पॉइंट है बच्चों, दासों में विभेद। Ibn Battuta के विवरण से ऐसा प्रतीत होता है कि दासों में काफ़ी विभेद था। सुल्तान की सेवा में कार्यरत कुछ दासियां संगीत और गायन में निपुण थी और Ibn Battuta सुल्तान की बहन की शादी के अवसर पर उनके प्रदर्शन से खूब आनंदित हुआ। Ibn Battuta एक खुशमिजाज यात्री थे। दासों का कार्य, दासों को सामान्यतः घरेलू श्रम के लिए ही इस्तेमाल किया जाता था। घर में जितने हैं झाड़ू पोछा सफाई, और Ibn Battuta ने उनकी सेवाओं को पालकी या डोले में पुरुषों और महिलाओं को ले जाने में विशेष रूप से अपरिहार्य पाया। अपरिहार्य मतलब कि नहीं ले जाते थे, और कहीं-कहीं जो है दासों के द्वारा पालकी ढुलवाए जाते थे। गुप्तचर के रूप में दास सुल्तान अपनी अपने अमीरों पर नज़र रखने के लिए दासियों को भी नियुक्त करता था। Ibn Battuta बताता है कि यह सम्राट की आदत है हर बड़े या छोटे अमीर के साथ अपने दासों में से एक को रखने की। मतलब अमीर या जो है कोई भी व्यक्ति एक दास अवश्य रखते थे। उसके अमीरों की मुखबरी करता है, मुखबिरी करता है। वह महिला सफाई कर्मचारी को भी नियुक्त करता है जो बिना बताए घर में दाखिल हो जाती है और दासियों के पास जो भी जानकारी होती है वह उन्हें दे देती है। अर्थात वो जो है गुप्तचर का कार्य करती थी। ये इस प्रकार ये कैसा लगा वीडियो कमेंट में ज़रूर बचावे बतावे बच्चों। बहुत बहुत धन्यवाद।